हे एवरीवन तो आज हम टिश्यू से ब्लेंडिंग करना सीखेंगे। तो सबसे पहले अपने स्केच पे बेस लेयर अप्लाई कीजिए। मैं यहाँ पर टू बी पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ। आप अपने रेफरेंस के हिसाब से अपने ग्रेड को चुन सकते हैं। याद रखें कि शुरुआत में ज़्यादा डार्क शेड्स आप यूज़ ना करें। बेस लेयर अप्लाई हो जाने के बाद हम टिश्यू पेपर लेंगे, उसको स्क्वायर में फोल्ड करेंगे। बाद में उसे हमें सर्कुलर मोशन में यूज़ करना है। ये इंपॉर्टेंट स्टेप है गाइज़ यहाँ पर आपको बैक एंड फोर्थ नहीं जाना है, आपको सर्कुलर मोशन में ही अपने टिश्यू पेपर को अप्लाई करना है। शेडिंग को स्मूथ करने के लिए आपको किसी भी ब्लेंडर की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर मैं मेकअप स्पंज का यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहे तो ड्राई ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं। बाद में हमें इन्हीं तीन स्टेप्स को रिपीट करना है दो से तीन बार। एंड में ड्राई ब्रश से उसको अच्छे से एक बार और ब्लेंड करना ना भूले। तो इस टेक्निक को आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो। For example face clothes and body parts. Video अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना और ऐसे ही टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।